Hello friend, welcome to Shiv Shankar chef channel. Shiv Shankar chef channel पे आज आप देखेंगे Kurkuri bhindi recipe कैसे बनाएं। तो चलिए सबसे पहले हम एक बॉल्स में पानी लेके भिंडी को हम पहले अच्छा तरीके से धुलाई कर लेते हैं। क्यों जानते हैं? क्योंकि आप काटने से पहले अगर अच्छा तरीके से धुलाई नहीं करते हैं और भिंडी का पानी एक कपड़ा से हम जल्दी है इसीलिए सुखा लेते हैं, क्योंकि जब भी मैं काटेंगे तो उसमें जो एक लेयर टाइप का मतलब सूप में जैसे एक लस्सी टाइप का आता है ना, वो नहीं आएगा। तो चलिए मैं पहले ये देखिए सबसे पहले भिंडी कैसे काट लेना है, आपको पहले कट कर लेना है। कैसे कट करना है ये देखिए, छोटा छोटा सा कट कर लेना है। और भी बहुत सारा वीडियो आपको यूट्यूब चैनल पे मिलेगा जिनका अलग अलग सा अपना अपना दिखलाने का और बनाने का रेसिपी अलग है, लेकिन एक बार ये इस तरीका से आप बना के खाएं तो देखिए क्या मज़ा आ जाएगा आपको। तो वीडियो को अंत तक देखें और प्लीज़ चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए, क्योंकि ऐसा ही अच्छा अच्छा कंटेंट आप लोगों को देखने के लिए और अच्छा रेसिपी देखने के लिए नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। हमने एक बाउल में ये देखिए 1 कप्स मतलब बेसन लिया हूँ और उसमें थोड़ा सा हम काश्मीरी चिली पाउडर ऐड किया हूँ, थोड़ा सा ऐड किया हूँ हल्दी पाउडर, थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट और इसमें आप थोड़ा सा वाइट सॉल्ट स्वाद अनुसार और थोड़ा सा आप जीरा पाउडर आप ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा नाम के लिए आप चाट मसाला भी ऐड कर लें। तो है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग। और इसको अच्छा तरीका से मिक्स कर लें। अब ये भिंडी को हम इसमें ऐड करेंगे। हाँ, इसमें थोड़ा सा लस्सापन मतलब लेयर लेयर सा तार का जैसा आएगा, लेकिन इसको फ्राई करने का जो तरीका है वो बहुत ही अलग है और बहुत ही कुरकुरे और क्रिस्पी होने वाला है। तो आप लोग ये रेसिपी को ज़रूर फॉलो कीजिएगा और अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए ये मिक्स हो चुका है। अब ये देखिए एक नॉन स्टिक फ्राई पैन में हमने तेल गरम कर रखा हूँ, उसको चेक कर लिया पहले कितना गर्म है। हाँ, इससे ज़्यादा गर्म में ना डालें, क्योंकि आपका जो ये बेसन जो इसमें लगाए हैं भिंडी में वो अच्छा तरीके से क्रिस्पी होने नहीं देगा, सॉफ्टनेस रख देगा। तो ये देखिए कितना है ना खूबसूरत, आपको लगेगा कि छोटा छोटा सा पकौड़ा बनाया हूँ, लेकिन जब आप गेस्ट के सामने सर्व करोगे तो बोलेगा वाओ, कौन सा चैनल से आपने देखा है। तो प्लीज़ आप लोग बता दीजिएगा ना, shiv shankar chef channel का नाम है, तो आप उस चैनल पे जाके सर्च करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करें। है ना बहुत इंटरेस्टिंग। तो यहीं पे वीडियो ख़त्म नहीं होता है, आप ऐसा ही गोल्डन कलर का फ्राई कर लीजिएगा। उसका बाद फिर से एक नॉन स्टिक फ्राई पैन लेना है, मतलब उस नॉन स्टिक फ्राई पैन में थोड़ा सा आप सरसों का तेल ऐड कर लें, जैसे कि आपका क्वांटिटी के हिसाब से, हमने जितना क्वांटिटी लिया उस हिसाब से ऐड किया हूँ। इसमें थोड़ा सा गोटा जीरा, थोड़ा सा गार्लिक हमने ऐड किया हूँ और ये रहा ऑनियन। जब आप घर पे दाल और राइस बना रहे बना रहे हैं तो ये एक बार साथ में फ्राई करके राइस के साथ या रोटी के साथ खा के देखिए, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा भाई। और ये देखिए हमने इसमें ऑनियन जो स्लाइस किया हूँ मोटा मोटा सा वो ऐड किया हूँ और इसमें हमने ऐड किया हूँ ग्रीन चिली लंबा लंबा सा स्पाइसी के लिए, तो है ना बहुत ही इंटरेस्टिंग। और इसमें थोड़ा सा आप ऐड कर लेंगे करी पत्ता। करी पत्ता जब ऐड करते हैं तो उसका जो भिंडी का फ्लेवर है वाह कुछ और ही टेस्ट लगता है। क्योंकि हम इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि खा के मुझे बहुत टेस्टी लगा है। इसमें भी थोड़ा सा कश्मीरी चिली पाउडर एकदम नाम के लिए, थोड़ा सा जीरा पाउडर आप ऐड कर सकते हो और स्वाद अनुसार नमक ले लें, वाइट सॉल्ट। और ये bhindi fry किया हुआ Kurkuri bhindi हम इसमें ऐड कर देता हूँ और अच्छा तरीका से टोस्ट करने के बाद हम गेस्ट के सामने लेके जाएंगे। ये बन के तैयार है। प्लीज़ आप खा के देखिए अच्छा है या नहीं, लेकिन मुझे तो अच्छा लगा है और उम्मीद करता हूँ जो आप लोगों को भी ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए और कमेंट करना नहीं भूलिएगा, लाइक ज़रूर कीजिए। फिर ऐसे न्यू कंटेंट आपको लेके आएंगे।